हेलो फ्रेंड्स, आज हम Johne's Disease के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Johne's Disease एक क्रोनिक डिसीज़ होती है जिसमें क्रोनिक इन्फेक्शन एनिमल में देखने को मिलता है। ये मेनली कैटल, सीप और गोट में देखने को मिलती है। आज हम इसके etiology, host, pathogenesis, clinical sign और diagnosis के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जेडी एक बैक्टीरियल डिसीज़ है, मीन्स ये बैक्टीरिया से स्प्रेड होने वाली डिसीज़ है। इसको हम पैराट्यूबरक्लोसिस के नाम से भी जानते हैं। बात करते हैं इसके etiology की, तो इसका कॉजेटिव एजेंट होता है या एटियोलॉजिक एजेंट माइकोबैक्टीरियम पैराट्यूबरक्लोसिस, जो कि एसिड फास्ट ऑर्गेनिज्म होता है। ठीक है, बात करें इसके होस्ट की, तो ये डिसीज़ मेनली हमें कैटल, बुफेलो, सीप और गोट में देखने को मिलती है और अदर रूमिनेंट्स में ये डिसीज़ भी। Johne's disease chronic diarrhoea cause करता है एनिमल में। एनिमल में क्रोनिक इन्फेक्शन देखने को मिलता है Johne's Disease एनिमल में। और रूमिनेंट की इंटराइटिस में ग्रैनुलोमेटस अपीयर होता है, यानी कि इंटेस्टाइन की म्यूकोसा में ग्रैनुल का फॉर्मेशन होता है। और ये डिसीज़ मेनली हमें यंग काफ्स में देखने को मिलती है, mostly two year age calf में। अब बात करें इसके ट्रांसमिशन की, तो Johne's Disease का ट्रांसमिशन होता है डिसीज्ड एनिमल के फीसेस के द्वारा दूसरे एनिमल में क्या होता है, इन्फेक्शन काज करता है। डिसीज्ड एनिमल के फीसेस में ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होता है और ये ऑर्गेनिज्म एक एनिमल से दूसरे एनिमल में कंटामिनेटेड फीसेस की वजह से चला जाता है। और इसमें कंटामिनेटेड फीड एंड वाटर के थ्रू क्या होता है, इस डिसीज़ का ट्रांसमिशन होता है। और इन्फेक्टेड बुल के थ्रू भी क्या होता है, डिसीज़ क्या होती है, एनिमल में ट्रांसमिट हो जाती है ड्यूरिंग कॉपुलेशन। देखते हैं इसके pathogenesis को। इसमें इंजेक्शन ऑफ ऑर्गेनिज्म होगा, then organism क्या करेगा, लोकलाइज्ड हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन और associated lymph node of small intestine में क्या होगा, ऑर्गेनिज्म लोकलाइज्ड हो जाएगा। Then क्या करेगा, ऑर्गेनिज्म पेनेट्रेट करेगा इंटेस्टाइनल म्यूकोसा में और उसके बाद सेटअप बनाएगा रेजिडेंस इन मैक्रोफेजेस में। और ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा होस्ट इलियम में या terminal ileum of the host में। और वहाँ से ऑर्गेनिज्म क्या होगा, सेड हो जाएगा, सेट ऑफ ऑर्गेनिज्म होगा। और then animal में क्लिनिकल साइन अपीयर हो जाएंगे और क्या काज करेगा, ये डायरिया काज करेगा। बात करें इसके साइन की, तो इसके क्लिनिकल साइन क्या होंगे, सेवरल मंथ के बाद क्या देखेंगे, क्योंकि क्रोनिक इन्फेक्शन काज करता है। और एनिमल में की सब वेंडिबुलर में क्या होगा, एडिमा देखने को मिलेगा। और एनिमल में कंजेनाइटल इन्फेक्शन और एबॉर्शन देखने को मिलता है। और ऑर्गेनिज्म क्या होगा, डिसीज्ड एनिमल में क्या होगा, सेड होगा या उसमें एनिमल की फीसेस में क्या होगा, ये ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होगा।
या पाया जाएगा। बात करें दोस्तों इसके लेजन की, तो एनिमल के टर्मिनल पार्ट ऑफ इलियम में क्या होगा, स्पेसिफिक लेजन देखने को मिलता है और एनिमल के स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन में इसके कॉमन लेजन देखने को मिलते हैं, क्योंकि क्या करता है ये एनिमल में इंटेराइटिस काज करता है। लास्ट में बात करें दोस्तों इसके डायग्नोसिस की, इसमें एसिड फास्ट बेसिली का उपयोग करते हैं जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन के एपिथेलियल सेल में क्या होंगे, पाए जाएंगे, जिसमें हम स्मीयर का उपयोग करते हैं और इसमें हम ग्रासलेशन देखते हैं आप एनिमल के, सीरोलॉजिकल टेस्ट का उपयोग करते हैं और मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स का उपयोग करते हैं, जिसमें हम डीएनए प्रोब का उपयोग करते हैं। इसमें हम सीएफटी टेस्ट का उपयोग करते हैं और इंट्राडर्मल जॉनिन टेस्ट का भी उपयोग करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you and thank you so much.